अस्सलामु अलेकुम बिस्मिल्लाहिरोह्मानिरोहीम हम 9.3 कर रहे थे उसके कुष्टन फॉर्ट कुष्टन हम लोगों ने कर लिये थे अब हमने कुष्टन नमबर 5 करना है find the values of the trigonometric functions of the following quadrantal angles quadrantal angles पे हमने find करने है values trigonometric function हमें पता है trigonometric functions हमारे पास 6 है उन सब की values हमने इन angles पे find करने है और पहले आप लोगों को मैं बता देती हो हम लोगों ने एक general angles पड़ा था हमारे पास क्या होता है अगर हमारे पास कोई भी angle theta दिया हुआ है तो हम उसमें 2k pi add कर दें तो उस angle पे कोई फार्ट नहीं पड़ेगा और हमारे पास क्या होता है ये theta belong करना चाहिए sorry k belong करना चाहिए z में से यानि कि k हमारे पास integers होना चाहिए अब अगर positive integers होंगे तो इसका मतलब है ये 2k pi वाले जो भी add हो रहा होगा और जब ये k negative integer होगा तो इसका मतलब है वो theta में से वो difference हो रहा होगा यानि minus कर रहे होंगे हम वो values अब यहाँ पे हमारे पास 5 का question number 5 का first part है हमारे पास angle दिया हुए minus pi अब minus pi में अगर मैं 2k pi add करूँ k की value मैं यहाँ पे रख देती हूँ 1 तो 2 into 1 pi तो अब क्या होगा 2 pi में से pi निकाल लेंगे तो हमारे पास क्या answer आएगा pi हमें पता 180 है 180 पे हमें angles पता है कैसे निकालते हैं तो हमारे पास sine pi sine pi हमें पता है किसके equal होता है 180 sine 180 है तो sine 180 हमारे पास क्या होगा 0 एक मैं आप लोगों को पहले बता देती हूँ कुछ कुछ एंगल के हमने acute angles की values निकाली थी यहाँ पे होता है 0 degree यहाँ पे होता है pi by 2 यहाँ होता है pi यहाँ होता 3 pi by 2 यहाँ होता 2 pi इस पूरी लाइन पे cause हमारे पास 0 होता है यहाँ जब हम cause pi by 2 भी निकालेंगे वो भी 0 आएगा cause 3 pi by 2 भी answer 0 आएगा इस पूरी लाइन पे हमारे पास sine 0 होता है sine 0 पे भी 0 होगा pi पे भी 0 होगा 2 pi पे भी 0 होगा 3 pi पे भी 0 होगा 4 pi पे भी 0 होगा जैनि जब values यहां पे आ रही है pi के multiples पे आ रही है तो sign वहाँ पे 0 बन रहा है और जब वो pi by 2 के odd multiples आ रहे हैं यानि कि अब यहां पे pi by 2 के odd multiples आएंगे pi by 2 है 3 pi by 2 फिर जब हम इधर rotate करके आएंगे तो यह हो जाएगा 5 pi by 2 फिर यहां पे वापस आएंगे तो यह 7 pi by 2 आइंगस इस पूरी लाइन पे जब हम sign की value निकालते हैं sorry cos की value निकालते हैं वो 0 हो जाते हैं यह हमारे पास होते हैं pi by 2 के odd multiples यह वाली लाइन पे जो आइंगस बनते हैं वो pi by 2 के odd multiples होते हैं और यहां पे होते हैं Pi के Multiple यानिए 0 Pi फिर 1 Pi, 2 Pi फिर यहां आएंगे तो 3 Pi फिर यहां से Rotate करते हैं यहां आएंगे तो 4 Pi और यह आप लोगों ने याद रखना है इस पूरी लाइन पे हमारे पास Cause Sine 0 होगा इस पूरी लाइन पे हमारे पास Cause की Value 0 होती है अब यहाँ पे हमारे पास पूरी लाइन पे कॉस हमारे पास 0 है लेकिन जब उपर हम वैल्यू निकालेंगे तो साइन ठिटा की वैल्यू हमारे पास जब इन एंगल्स पे निकलेगी उपर वली वैल्यू उस पे वो 1 आएगा और जब हम इन पे निकालेंगे तो sin theta की value क्या आएगी माइनस 1 और जब हम इन पे value निकालेंगे cos 0 है या 2 pi है यहाँ पे जो भी angle बनेगा उस पे cos की value बन आएगी और जो यहाँ पे angles बन रहे होंगे जैसे 3 pi बनेगा 5 pi बनेगा तो cos theta यहाँ पे क्या होगा माइनस 1 होगा तो यह value values आप लोगों ने याद रखनी है कि sin जो है वो इस line पे 0 होता है cos हमारे पास किस line पे 0 होता है इस line पे 0 होता है अब हमारे पास value क्या थी minus pi हमने उसमें 2 pi एड कर दिया तो वो pi बन गया तो हमने pi पे सारे trigonometric functions की values निकालनी है हमें क्या चाहिए सिर्फ sin और cos की value अगर हमारे पास आ जाती है तो हम सारे trigonometric functions की value फाइंड कर सकती है तो sin pi मैंने आप लोगों को कहा यहाँ पे पूरी line पे sin की value 0 होगी तो यहाँ पे sin pi इसी line पे आ रहा है प्लस 1 जब हमें यह दो trigonometric functions फाइंड हो जाते हैं तब हम सारे trigonometric functions की value फाइंड कर सकते हैं sin pi 0 आए है cos pi क्या आए है माइनस 1 अब 10 pi क्या होगा sin pi over cos pi यह 0 है और यह माइनस 1 है तो answer क्या आएगा 0 अब हम इनके reciprocals की value भी निकाल सकते हैं को secant pi हमारे पास क्या हो जाएगा 1 over 0 तो यह आ रहा है undefined इसका reciprocal है secant pi secant pi क्या हो जाएगा 1 over minus 1 तो answer क्या है गा minus 1 code pi हमारे पास क्या हो जाएगा 10 pi 0 है तो 1 over 0 हमारे पास undefined आजाएगा तो यह हमने 6 trigonometric functions की values फाइंड करनी है किस पे? पाई पे अब next हमारे पास है next angle है हमारे पास minus 3 pi अब minus 3 pi है इसमें हमने ऐसा angle लेना है क्योंकि हमें या तो acute angles की values फाइंड पता है या हमें quadrantal angles जो यानि कि x axis या y axis पे लाए करते हैं उनकी values फाइंड होती हो जब भी हमें quadrantal angles देंगे तब हमें सबसे ज़्यादा important क्या है कि या हमें sine और cause donor की values पता होनी चाहिए और उसका सबसे असान तरीका ये है कि इस पूरी line पे sine 0 होता है अगर angle positive x axis पे बन रहा है तो उस पे cause की value बन आएगी और अगर angle negative x axis पे बन रहा है उस पे cause theta की value minus 1 होगी इस पूरी line पे cause की value 0 होगी अगर angle positive y axis पे बन रहा है तो sine theta की value 1 आएगी और negative y axis पे बन रहा है तो sine theta की value minus बन आएगी अब जैसे कि हमारे पास जो है minus 3 pi है इसमें हमने ऐसा 2 के pi एड़ करना है कि एक कॉडरेंटल angles में से किसी की values आजए तो minus 3 pi में अगर हम लोग 2k pi आड़ करना है 2 into k की value में 2 ले ले लेती है या तो pi आए answer आए या minus pi आए pi by 2, 3 pi by 2 incondental angles जो smallest है हमने उनकी values पता है तो अब ये हमारे पास दुबारा क्या बन जाएगा 4 pi में से 3 pi निकाल लेंगे तो pi तो अब ये दुबारा वो ही 6 trigonometric functions की value आप लोगों ने इस पे लिख देनी है लेकिन आप लोगों ने लिखना कैसे है sin minus 3 pi equal होगा sin pi के sin pi हमारे पास किसके equal होता है 0 के equal फिर हम लिखेंगे cos minus 3 pi किसके equal होगा cos pi के equal होगा cos pi हमारे पास किसके equal होता है minus 1 tangent minus 3 pi किसके equal होगा tangent pi के और tangent pi हमने अभी निकाला वो क्या आया था हमारे पास 0 क्योंकि हम sin को divide करते हैं cos पे अब इनके reciprocal निकाल लेते है cosec minus 3 pi is equal to cosec pi और वो हमारे पास क्या आजाएगा cosec pi अभी हमने निकाला है sin pi over cos pi है sin pi की value हमारे पास sorry sin कर रहे प्रोकल है तो 1 over sin की value 0 आ रही है तो 1 over 0 क्या होगा undefined secant minus 3 pi और वो किसके equal होजएगा secant pi के equal secant pi क्या होगा cos की value को हमने 1 से divide करना है तो 1 over minus 1 minus 1 ये क्यासे निकाला है को secant 1 over 0 से निकाला तो infinity code minus 3 pi तो ये आजएगा 1 over 0 आ रहा है code pi answer क्या आएगा undefined तो ये हमारे सिक्टिणोमेटिक functions की हमने values find कर ली है अब next हमारे पास जैसे है 5 pi by 2 5 pi by 2 अब हम इसकी values कैसे find करेंगे 5 pi by 2 हमारे पास angle बड़ा है तो इसको हम small करेंगे तो हम क्या करते हैं इसको हमने 2k pi इसमें add करना है 2k pi तो हम k की value ले ले लेते हैं यहाँ पे minus 1 अब मैं बताते हूं आप लोगों ने minus 1 क्यों लिया जैसे अब यह आजाएगा 5 pi by 2 plus 2 into minus 1 pi अब जब हम इसका LCM लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा 2 5 pi 2 इससे multiply होगा तो minus 4 pi तो 5 pi में से 4 pi निकल गया तो यह आजाएगा pi by 2 और हमें pi by 2 पे सारी values पता है sin pi by 2 अब pi by 2 इस line पे आ रहा है इस पे cause हमारे पास क्या होगा? 0 होगा और pi by 2 positive x x इस पे angle बन रहा है तो इसका मतलब है sin की value इस पे क्या आएगी? 1 आएगी sin pi by 2 sin हमारे पास था क्या total angle क्या था? sin 5 pi by 2 और उसकी value हमने निकल लिया sin pi by 2 वो क्या आजाएगी? 1 के equal cause 5 pi by 2 equal होगा trigonometry functions की values पता चल गई है तो आप सारी values फाइड कर सकते हैं अब next हमारे पास क्या होगा? tangent pi by 2 tangent pi by 2 तो वो sin over cause होता है 1 over 0 हमारे पास क्या होता? undefined अब इसी का reciprocal कर अगर मैं निकालूं cause cause 5 pi by 2 cause 5 pi by 2 हो जाएगा और 1 over infinity क्या होगा? 0 sin कर ऐसी प्रोकल होता है cosecant 5 pi by 2 cosecant 5 by 2 के equal आएगा अब sin कर ऐसी प्रोकल है 1 को 1 से divide करेंगे तो answer फिर भी 1 ही आएगा अब इसका ऐसी प्रोकल है secant 5 pi by 2 secant pi by 2 तो 1 over 0 क्या हो जाएगा? infinity क्योंकि हम इसका reciprocal निकाल रहे हैं तो 1 over infinity क्या आजाएगा? infinity तो यह हमारे पास हो गया है अब next हमारे पास क्षच्चन है minus 9 pi by 2 minus 9 pi over 2 minus 9 pi by 2 इसमें हमने angle को plus करना है तो यह आ रहा है minus 9 pi by 2 हम यहाँ पर k की value ले ले लेते हैं अब हमारे पास क्या आएगा? LCM अगर हम लेंगे तो 2 आएगा minus 9 pi 3 2s are 6 6 2s are 12 12 pi तो यह बनना हमारे पास 3 pi by 2 3 pi by 2 270 है इस पे हमें सारे angles पता है सारे trigonometry functions की values पता है sine हमारे पास होजेगा 3 pi by 2 3 pi by 2 हमारे पास sine minus 9 pi by 2 के एक वाला और 9 3 pi by 2 कहां पर बनना हमारे पास यहां पर angle बन रहा है तो sine theta अधर क्या होता? minus 1 cause इस पूरी line पे हमारे पास क्या होता? 0 होता अब अगर यही दो values आप लोगों को पता चल गई हैं tangent हम कैसे निकालेंगे minus 9 pi by 2 पे tangent 3 pi by 2 के एक वाला होगा sine over cause होता है तो sine की value minus 1 है इसकी value 0 तो minus 1 को जब हम 0 पे डिवाइड करेंगे तो undefine आएगा अब इसी का reciprocal जब हम निकालेंगे 9 pi by 2 quote 3 pi by 2 तो 1 over infinity क्या होजेगा? 0 sine का reciprocal होता है cosecant cosecant minus 9 pi by 2 cosecant 3 pi by 2 अब 1 को डिवाइड करेंगे minus 1 पे क्योंकि ये इसका reciprocal है तो answer फिर भी minus 1 आएगा और इसका हमारे पास है secant minus 9 pi by 2 secant 3 pi by 2 और जब हम इस value को 1 over 0 को डिवाइड करेंगे तो answer आएगा infinity तो ये हमने इन पे values फाइंड कर लिया अब आप लोगों ने कुछ कोस्त भूद करने और कुछ मैं नेक्स लेक्चर में करवा दूंगे आप लोगों को बेंगे आप लोगों! झाल झाल